हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। Air force school से देखिए नई टीचर रिक्रूटमेंट आई है PRT TGT PGT के लिए। आप इसे 31 जनवरी 2024 तक अप्लाई कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात, आप इसे ऑनलाइन I mean email के माध्यम से या फिर बाय पोस्ट भी इसे आप अप्लाई कर पाओगे। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले समय में आपको जो है नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगी, आप लोग जिस भी डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हो ना, डिस्ट्रिक्ट जरूर लिखें नीचे कमेंट सेक्शन में और स्टेट, ताकि आपके नेटिव प्लेस से जब भी रिक्रूटमेंट आए तो उसकी सूचना मैं आपको दे सकूं। तो चलिए वीडियो में शुरुआत करते हैं और चीज़ों को हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी दिखा देता हूं कि एप्लीकेशन फॉर्म आपका जो है कैसा रहेगा। यहां से आप देख पाओगे ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म और ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा, don't worry. और अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हो, बाय पोस्ट अप्लाई करना चाहते हो, उसके लिए 31 जनवरी लास्ट डेट है, तो उसको भी ध्यान में आपको रखना है। और ऑल ओवर इंडिया से आप कहीं से भी हो इसे आप अप्लाई कर पाओगे। तो ये तो हो गई ऑफलाइन वाले एप्लीकेशन की बात। आप चाहो तो इसे फिल करके, आई I mean mean, इसे फिल करके स्कैन कर लेना है आपको और इसे भेज देना है। कैसे भेजोगे आप? ऑनलाइन के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से। वो मैं ईमेल भी आपको जो है अभी डिस्क्राइब कर दूंगा, ईमेल आईडी भी जो है आपको मैं बता दूंगा। पोस्ट कौन कौन सी आई है, आपका अगर सब्जेक्ट कंसर्निंग नहीं होता है then आप जो है पूरी वीडियो देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। पीजीटी फिजिक्स की एक ही रिक्रूटमेंट है, कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है ये। पीजीटी मैथमेटिक्स की एक ही वैकेंसी है, वो भी कॉन्ट्रेक्चुअल है। पीजीटी ज्योग्राफी के लिए एक ही रिक्रूटमेंट है, वो भी कॉन्ट्रेक्चुअल है। पीजीटी हिस्ट्री सेम कॉन्ट्रेक्चुअल और वन पोस्ट। अब देखिए पीजीटी सीएस यानी कंप्यूटर साइंस और ये जो रिक्रूटमेंट रहने वाली है ये रेगुलर रहने वाली है और ये एक ही वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं योगा इंस्ट्रक्टर की। तो देखिए ये पार्ट टाइम जॉब है और एक वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। टीजीटी की बात करूँ तो टीजीटी में स्पेशल एजुकेशन आपको कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे मिलेगा और एक ही वैकेंसी आपको देखने को मिलती है। अब देखो यहाँ पे एक, एक और रिक्रूटमेंट है इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल के लिए, पार्ट टाइम रिक्रूटमेंट है और एक वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। पीआरटी की बात करूँ तो रेगुलर वैकेंसी है चार, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एनटीटी की अगर मैं बात करूं तो रेगुलर है और एक ही वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, अकाउंट असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट है कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे, लैब अटेंडेंट की रिक्रूटमेंट है वो आपको जो है रेगुलर बेस पे देखने को मिल जाएगी। अब आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म को जो है कैसे भेजोगे यहाँ से देख लो। A F S school Jodhpur dot sorry Jodhpur at the rate Yahoo dot com पर आप इसे भेज सकते हो। तो ये क्या है आपका ईमेल आईडी है, ये क्या है ईमेल आईडी, जिसके माध्यम से आप जो है एप्लीकेशन भेज सकते हो। और चाहो तो दूसरा तरीका क्या है, principal air force school Jodhpur three four two zero one one, इस पे जो है आप इस एड्रेस पे जो है इसे भेज पाओगे। और इसकी आखिरी डेट कब है, इकतीस जनवरी 2024। कुछ और डेट भी देख लेते हैं।
आठ को आपका जो है रिटर्न टेस्ट होगा और फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में आपका जो है रिटर्न टेस्ट जो है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा, यहाँ से देख लो। और ईमेल आईडी के लिए जो है ना, जो रिटर्न टेस्ट में आप शामिल हो रहे हो नहीं, आठ फरवरी को आपको बता दिया जाएगा। रिटर्न आपका मार्च में होने वाला है और जो टीचिंग एप्टीट्यूड टेस्ट है, क्लास डेमो और इंटरव्यू आपका ये सेकेंड वीक में हो जाएगा मार्च में। इसके अलावा जो है सिलेक्शन पैनल जो है डिस्क्राइब कर दिया जाएगा लास्ट वीक में और अपॉइंटमेंट जो है आपको अप्रैल में देखने को मिल जाता है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बात करूँ तो सैलरी जो है यहाँ पे पैंतीस हज़ार पीजीटी मैथ्स के लिए दी जाएगी और मैंडेटरी क्वालिफिकेशन वगैरह तो यहाँ पे इन्होंने दे रखी है जो आप खुद से पढ़ सकते हो। फिजिक्स के लिए भी इन्होंने एक्चुअली क्या है ना, देखो मैं आपको डिटेल्स में बता देता हूँ। अगर आप टीजीटी के लिए जा रहे हो तो सी टेट आपका है तो काम चल जाएगा, नहीं है तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। रहेगा तो आपको एज मिलेगी, अदरवाइज आपको देखने की जरूरत नहीं है। सी टेट या फिर एस टेट आपने कहीं से पास किया है तो काम आपका बन जाएगा। कुछ और चीज़ों को देख लेते हैं जो ज़रूरी है तो मैं आपको बता दूंगा। तो देखिए ऐसी तो एज सच मुझे कुछ लगी नहीं, फिर भी आपको अगर कोई डाउट हो ना तो पी नीचे जो है आप अपने डाउट को नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं डेफिनेटली आपके जो है कमेंट को रिप्लाई करूंगा। बाय the way ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे किसी एजुकेशनल टेलीग्राम ग्रुप में या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर इसे शेयर करें, साझा करें, लोगों तक पहुंचाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन प्रेस कर दें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.